यह घटना मेरी गर्लफ्रेंड सलोनी के साथ आज से तीन साल पहले घटी थी। हम लोग एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे और बहुत जल्द शादी करने वाले थे, लेकिन हमारे माँ बाप इस शादी के सख्त खिलाफ थे। सलोनी अपने माँ बाप के साथ दिल्ली में रहती थी, लेकिन पैसों की तंगी के कारण उसे अपना कॉलेज छोड़ना पड़ा और वह अपने माँ बाप के काम में हाथ बटाने लगी। मैं सलोनी से बेहद प्यार करता था और उसे किसी भी हाल में खोना नहीं चाहता था। हमने घर से तुरंत भागने का प्लान बनाया और रातों रात अपने घर से बाहर मुंबई के लिए निकल गए। वहां हमें सस्ते में किराए पर एक मकान मिल गया और कुछ ही दिनों में सलोनी को एक फोर स्टार होटल में एक रिसेप्शनिस्ट की नौकरी मिल गई। हम दोनों बहुत खुश थे। हमारी खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। शुरुआत में तो सब कुछ ठीक था, लेकिन आगे उसके साथ क्या होने वाला था उसकी तो मुझे बिल्कुल भनक नहीं थी। हम जिस मकान में किराए पर रहते थे उसके मकान मालिक ने हमें खास चेतावनी दी थी कि रात के दस बजे के बाद अगर कोई भी दरवाज़ा खटखटाता है तो हम बिल्कुल ना खोलें, चाहे वो मैं ही क्यों ना हो। हमको ये बात कुछ अजीब लगी। खैर, हम बहुत थके हुए थे और तुरंत जाकर गहरी नींद में सो गए। तभी रात के ठीक दस बजे दरवाज़ा जोर जोर से खड़कने लगा। सलोनी गहरी नींद से उठी, पर उसने दरवाज़ा बिल्कुल नहीं खोला। उसने खिड़की से झांक कर देखा कि बाहर एक बूढ़ी औरत अजीब सी हरकतें कर रही है और उसके चेहरे पर एक डरावनी सी मुस्कान है। वो औरत जोर जोर से दरवाज़ा खटखटा रही थी, लेकिन सलोनी ने दरवाज़ा बिल्कुल नहीं खोला। वह औरत जोर जोर से हंसने लगी और बोली,
आज तो तू बच गई, तैयार रहना, मैं दोबारा आऊंगी।
इतना कहकर वो वहां से चली गई। ये सब देखकर हम दोनों बेहद घबरा गए और अगले दिन हमने मकान मालिक को इस घटना के बारे में सब कुछ बता दिया, लेकिन उसने इस बात को टाल दिया। सलोनी के बार बार पूछने पर उसने बोलना शुरू किया, मैडम, आज से सात साल पहले की बात है। मेरे घर के बाहर अक्सर एक बूढ़ी औरत आकर बैठ जाया करती थी। वह दिमागी रूप से बीमार थी और हमेशा उसके चेहरे पर एक अजीब सी मुस्कान हुआ करती थी।
लेकिन मुझे उस पर बहुत तरस आता था। मुझे उससे कोई प्रॉब्लम नहीं थी, लेकिन उसका इस तरह से मेरे घर के बाहर बैठना मेरी पत्नी को बिल्कुल पसंद नहीं था। वो अक्सर उस बूढ़ी औरत को धक्का मारकर भगा दिया करती थी। कुछ दिनों बाद उस औरत की मौत हो गई, लेकिन जब मुझे पता चला कि मेरी पत्नी ने उसका गला दबाकर उसकी हत्या कर दी तो मेरे पैरों तले जमीन निकल गई। मैं ना तो अपनी पत्नी को माफ कर सका और ना ही खुद को। कुछ महीनों बाद मेरी पत्नी की भी किसी ने गला दबाकर हत्या कर दी और मौत का वक्त था रात के ठीक दस बजे। मैं तुरंत समझ गया कि ये काम पक्का उस बूढ़ी औरत की आत्मा का है जो अब बदला लेने के लिए वापस लौट आई है। तब से लेकर आज तक रोज रात के दस बजे इस घर का दरवाज़ा जोर जोर से खटकता है, पर मैं उसे बिल्कुल नहीं खोलता। मेरी पत्नी के जाने के बाद मुझे अकेले में बहुत डर लगता है, इसलिए मैं ये मकान किराए पर दे दिया करता हूँ। लेकिन वो बूढ़ी औरत यहाँ पर किसी को भी टिकने नहीं देती। आपसे पहले एक परिवार तो किसी तरह अपनी जान बचाकर यहाँ से भाग निकला। अगर आप मेरी माने तो आप भी जल्द से जल्द कहीं और शिफ्ट हो जाएं, नहीं तो वो औरत आपको भी नहीं छोड़ेगी। ये सब सुनकर हम दोनों बेहद चौंक गए, लेकिन सलोनी ने अब ठान लिया कि वो रात के दस बजे उस दरवाजे को खोलकर ही रहेगी। मैंने उससे ऐसा करने पर बहुत मना किया, लेकिन वो नहीं मानी। उस रात ठीक दस बजे दरवाज़ा दोबारा वैसे ही खड़कने लगा। सलोनी ने झांक कर देखा कि ये वही बूढ़ी औरत है। उसने दरवाज़ा खोलने के बाद जो देखा उससे हम दोनों की रूह कांप गई। उस औरत को हम एकदम साफ साफ देख सकते थे, बड़ी बड़ी सफ़ेद आंखें और चेहरे पर वही डरावनी सी मुस्कान। ये सब देखकर हम दोनों की सांसें थम सी गईं। इससे पहले कि मैं कुछ कर पाता, उस बूढ़ी औरत ने मुझे धक्का दिया और सलोनी पर हमला कर दिया, जिससे कि वो बेहोश हो गई। मैंने तुरंत मकान मालिक को फ़ोन करके बुला लिया। हमने सलोनी को जगाने की बहुत कोशिश की, लेकिन वो होश में नहीं आई। हॉस्पिटल ले जाने पर उसका इलाज नहीं हो पाया, इसलिए हमें उसे मजबूरन पागल खाने ले जाना पड़ा। जब उसके माँ बाप को इस बात का पता चला तो वो तुरंत वहां पहुंचे। वहां सलोनी को इस हाल में देखकर हम सबका दिल टूट गया। वो पहले जैसी बिल्कुल नहीं रही। वो दिमागी रूप से बेहद बीमार पड़ चुकी थी। कभी जोर जोर से चिल्लाती तो कभी हंसती तो कभी दीवार पर अपना सिर मारती और ठीक उसी तरह उस बूढ़ी औरत की तरह एक डरावनी सी मुस्कान दिया करती थी, जैसे कि उस बूढ़ी औरत की आत्मा अब उसके शरीर में प्रवेश कर चुकी है। रात के दस बजे वो दरवाज़ा खोलना शायद सलोनी की सबसे बड़ी भूल थी। काश वह ऐसा ना करती। काश हमने मकान मालिक की बात मान ली होती और तुरंत उस घर को छोड़ दिया होता तो आज सलोनी इस हाल में ना होती।
दोस्तों, आप मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट पर मुझे फॉलो कर सकते हैं, जहां पर आप मुझे पर्सनली मैसेज भी कर सकते हैं। आप अपने विचार हमें कमेंट्स के माध्यम से ज़रूर बताएं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। हम जल्द ही आपसे अगली वीडियो में मुलाकात करेंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए।